एक और सपस सांसद आजम खान जेल में बंध है तो दूसरी और उनके करीबियों पर पुलिस की कारवाई जौरी है रामपूर पुलिस ने सांसद आजम खान के एक और करीबी शहजेब खान को गिरफतार कर लिया है आपको बता दे कि शहाजेब पर पांच मुकद में दर्च हैं पुलिस ने शहाजेब के पास से डूंगरपूर प्रकरण में लूटे गए जेवर और नकदी भी बरामत की है शहाजेब खान की पुलिस को काफी दिन से तलाश थी जिसके बाद अब पुलिस ने शहाजेब खान को तोब खाना रोट से गिरफतार किया है शहाजेब खान की निशान देही पर डूंगरपूर और आसरा करौली में लूट पार्ट का सामान भी बरामत हुआ है यह मुम्मद आदम खान का करीवी साजेब खान, सनौफ मिन्ना खान, सहीद चौर्ग तना कोट वाली का रहने वाला है इसके बुद्द दो मुकद में तना कोट वाली में एनर्सी, सीय के दर्ज हुए थे जिसमें यह बांचे चल रहा था, उसी में इसको गरफतार किया गया है चार मुकद में गंज में आसरा कॉलोनी में जो लूट पार डूमरपुर में हुई थी इसके चार मुकद में पंजी करते हैं इसके बुद्द, इसकी निसान देही पर माल वरामद भी, लूट का माल वरामद भी हुआ है और इसके करते बिदिक कारवाई की जा रही है फिलहाल पुलिस गिरफतार शाहजेब से पूछताच कर रही है माना जा रहा है कि शाहजेब की गिरफतारे के बाद आदम खान की मुश्किले और बढ़ सकती है पंजाब केसिरी टीवी के लिए रामपुर से रवी शंकर की रिपोर्ट